Welcome to StudiniX. StudiniX पे मैं संतोष सर आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज के लेक्चर में हम मैथ का मॉक टेस्ट लेंगे, देखते हैं कितने लोग कितना क्वेश्चन सही करते हैं। ये जो आपका टेस्ट हो रहा है फ्रेंड्स, वो आने वाले सभी एग्जामों के पॉइंट ऑफ व्यू से हो रहा है, यानी जिस टाइप के आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या पूछे जाएंगे उसको हम इजी तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे आज हम इस लेक्चर में सीखेंगे। और आज का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके सामने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ चुका है, इसको आप लोग सॉल्व करिए। देखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो चलिए पहले आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद हम इसको सॉल्व करवाते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को सॉल्व करते हैं। देखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहे इसको हम इजी तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे आइए सीखते हैं। देखिएगा जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है तो सबसे पहले आप लोग क्या करिएगा, यहाँ पे लिखिएगा 20, 20 है तो यहाँ पे 20 लिखिएगा। उसके बाद यहाँ पे भागा लगाइएगा। भागा लगाने के बाद देखिएगा ऑफ का मतलब आपका क्या होता है, गुणा होता है। यहाँ पे आपका ऑफ भी होगा और क्या होगा, का होगा। हिंदी में का होगा और इंग्लिश में आपका ऑफ होगा। तो देखिएगा अब ऑफ का मतलब यहाँ पे आपका हो जाएगा गुणा, यानी आठ और पाँच का मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आठ पंचे चालीस, ठीक है। उसके बाद देखिएगा फिर गुणा होगा, उसके बाद यहाँ पे अंदर क्या हो जाएगा, देखिएगा यहाँ पे छः में से तीन को माइनस करेंगे तो आपका क्या आएगा, तीन आएगा, ठीक है। और तीन का देखिएगा यहाँ पे नौ भागा छः, फिर मल्टीप्लाई आप लोग तीन कर दीजिएगा, क्योंकि छः में से तीन को माइनस करेंगे तो तीन बचेगा। अब ये आपका बड़े कोष्टक में हो गया। उसके बाद फिर माइनस करिएगा, फिर बड़ा कोष्टक लगाइएगा। उसके बाद देखिएगा दस भागा दो, यहाँ पे लिखिएगा दस, उसके बाद भागा। अब यहाँ पे ऑफ है तो आपका मतलब हमने अभी बताया था क्या होता है, गुणा होता है। तो दो का आप क्या करेंगे, बीस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका हो जाएगा चालीस। कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। अब देखिएगा सिंपली आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे सॉल्व करिएगा तो ये हो जाएगा बीस, अब यहाँ पे भागा है तो मतलब बटे हो जाएगा चालीस, ठीक है। अब फिर मल्टीप्लाई होगा, देखिएगा यहाँ पे नौ भागा छः होगा, ठीक है, और फिर मल्टीप्लाई आपका तीन है। फिर यहाँ पे माइनस करिएगा, माइनस है तो माइनस करेंगे, फिर देखिएगा दस बटे में आपका चालीस हो जाएगा। अब इसको आप लोग सिंपली सॉल्व कर दीजिएगा। कैसे देखिएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया, यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है। अब देखिएगा तीन से छः को काट देंगे तो तीन दूनी छः होता है। उसके बाद दो से चार को काटेंगे तो दो दूनी ये चार। अब यहाँ पे ऊपर आपका आ जाएगा नौ और दो और दो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका हो जाएगा चार, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे माइनस है, उसके बाद एक बट्टा चार बच रहा है। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो देखिएगा डिनोमिनेटर यानी हर आपका सेम है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका सेम यहाँ पे ऐसे लिख देंगे। उसके बाद जो वैल्यू ऊपर दिया है ऊपर लिख देंगे, जैसे नौ माइनस वन। अब इसको नौ में से एक को माइनस करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, आठ बटे चार हो जाएगा। अब चार से आठ को डिवाइड करेंगे तो चार दूनी आठ, यानी आपका जो आंसर आएगा वो आएगा दो। यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए कितने अच्छे से हमने समझाया है। तो चलिए, अगर आप लोगों को ये क्वेश्चन आ गया है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से देखिएगा आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। तो चलिए इसी सीक्वेंस में बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू के पास। आपके सामने आ चुका है, इसको भी आप लोग सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर टू जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। देखिएगा, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू जो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा। तो चलिए पहले हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, कमल अपनी मासिक आय का यक्स परसेंट बचाता है जब उसके मासिक व्यय में 20 परसेंट की वृद्धि कर दी जाती है, ठीक है, और उसकी मासिक आय में 26 परसेंट की वृद्धि कर दी जाती है तो उसकी मासिक बचत में 60 परसेंट की वृद्धि होती है। यक्स का मान क्या होगा, यानी हमें यक्स का मान यानी यक्स परसेंट कितना बचाता है यही हमें पता करना है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग लिखिएगा व्यय, क्या लिखिएगा, व्यय लिखिएगा, और यहाँ पे आप लोग लिखिएगा बचत, और बीच में आप लोग लिख लीजिए लिख दीजिएगा आय, ठीक है। सबसे पहले आप लोग व्यय लिखिएगा, अगर परसेंटेज में वैल्यू दिया रहेगा तो सेम इसी टाइप से आप लोग सॉल्व करिएगा। सबसे पहले व्यय लिखिएगा, उसके बाद बचत लिखिएगा, उसके बाद यहाँ बीच में क्या लिखेंगे, आय लिखेंगे। अब देखिए व्यय में कितने परसेंट की वृद्धि हो रही है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, व्यय में आपका हो रहा है बीस परसेंट की, कितनी परसेंट की, बीस परसेंट की। उसके बाद आपके बचत में, तो अगर आप लोग बचत में देखेंगे तो आपका साठ परसेंट की वृद्धि हो रहा है, ठीक है, साठ परसेंट की वृद्धि हो रहा है। उसके बाद देखिएगा आय में तो आपका छब्बीस परसेंट की वृद्धि हो रहा है, ठीक है, व्यय में आपका बीस परसेंट की वृद्धि हो रहा है, बचत में आपका साठ परसेंट और क्या है, आय में आपका छब्बीस परसेंट का वृद्धि हो रहा है। अब यहाँ पे एलिगेशन लगा देंगे तो इन दोनों का क्या करेंगे, डिफरेंस निकालेंगे तो आपका हो जाएगा चौंतीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चौंतीस। उसके बाद यहाँ पे अनुपात लगाइएगा, बीस और छब्बीस का डिफरेंस यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, यानी इसका डिफरेंस यहाँ, इसके बाद इसका डिफरेंस यहाँ, तो बीस और छब्बीस में कितने का डिफरेंस है, छः का, ठीक है। अब देखिएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो दो से काटेंगे, दो ही करने में दो, एक जाएगा दो सात चौदह, उसके बाद अनुपातिक दो से भी इसको भी काट देंगे तो दो तीन छः, यानी आपका बचत आ गया क्या, तीन आ गया, यानी तीन इकाई आया है। अभी आया नहीं है, यहाँ पे आपका तीन इकाई आया है। किसमें से, यहाँ पे देखिएगा ये तीन इकाई किसमें से आया है, टोटल वैल्यू अगर करेंगे तो ये हो जाएगा आपका नीचे आपका बीस हो जाएगा, यानी टोटल वैल्यू आपका बीस हो जाएगा। बीस में से तीन आया है, परसेंटेज में वैल्यू चाहिए इसलिए हम हंड्रेड परसेंट से क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब इसको आप लोग सॉल्व करिएगा तो देखिएगा बीस पंचे आपका हो जाता है क्या, सौ। अब पाँच तीन पंद्रह, यानी तीन और पाँच का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका जो आंसर आएगा यक्स की वैल्यू वो हो जाएगा पंद्रह परसेंट। बचत आपका कितना होगा, पंद्रह परसेंट। तो देखिए यही क्वेश्चन हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर पंद्रह परसेंट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो जिस भी ऑप्शन में होगा ये I think आपके ऑप्शन बी में है, हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था। बस देखिए आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले अगर परसेंटेज में वैल्यू सभी दिया रहेंगे, उसके बाद किसी की वैल्यू पूछेगा तो सिंपली आप लोग यहाँ पे व्यय लिखिएगा, यहाँ पे आप लोग बचत लिखिएगा, उसके बाद बीच में आप लोग क्या लिखिएगा, आय लिखिएगा। बचत में व्यय में कितने परसेंट की वृद्धि हो रही है, बीस परसेंट की, बचत में साठ परसेंट की वृद्धि हो रही है, उसके बाद आय में छब्बीस परसेंट की वृद्धि है। तो यहाँ पे एलिगेशन लगाइएगा तो बचत और आय में डिफरेंस देखेंगे तो चौंतीस आएगा, उसके बाद व्यय और आय में डिफरेंस देखेंगे तो आपका छः आएगा। ठीक है, तो अब देखिएगा इसको और सॉल्व करते हैं तो सत्रह अनुपात तीन आ जाता है, बचत आपका तीन आ जाएगा, किसमें से, इसको अगर टोटल करेंगे तो आपका ये हो जाएगा बीस, बीस में से आपको तीन बचत इकाई आ गया है। अब बीस में से तीन आया है, ठीक है, बीस में से तीन। अब यहाँ पे परसेंटेज में वैल्यू चाहिए तो हंड्रेड परसेंट का हम क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इसीलिए हमारा बचत आ जाता है कितना, पंद्रह परसेंट। यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था, I hope ये भी क्वेश्चन आपको आ गया होगा। तो चलिए इसी सीक्वेंस में बढ़ते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको भी आप लोग सॉल्व करिए, अगर आप लोगों से सॉल्व हो जाता है तो। चलिए फ्रेंड अब क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। देखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर इस टाइप का आप लोग क्वेश्चन कर लेते हैं तो अच्छी बात है। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, एक वस्तु का अंकित मूल्य छत्तीस सौ रुपये है, बिक्री के दौरान इस पर यक्स परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो क्रमागत छूट दी जाती है। यदि वस्तु का विक्रय मूल्य चौबीस सौ अड़तालीस है तो यक्स का मान क्या होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन में आपको यक्स की वैल्यू पूछ रहा है, यानी दूसरी छूट क्या होगी हमें यही बताइए। तो देखिएगा फ्रेंड्स आपका दिया है क्या, आपका अंकित मूल्य दिया है छत्तीस सौ दिया है, उसके बाद आपका सेलिंग प्राइस दिया है कितना, चौबीस सौ अड़तालीस। एक छूट आपको पंद्रह परसेंट दिया है और दूसरी छूट यानी यक्स परसेंट की वैल्यू आपसे पूछ रहा है। तो देखिएगा बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बस ध्यान दीजिएगा इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिएगा जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा तो यहाँ पे अगर मान लेते हैं आपका सेलिंग प्राइस रहे ठीक है, या कॉस्ट प्राइस रहे, फिर बराबर करेंगे, यहाँ पे आपका एमपी होगा, उसके बाद इसमें मल्टीप्लाई क्या करेंगे, हंड्रेड में से एक डिस्काउंट रहेगा तो उसको माइनस करेंगे, उसके बाद बटे करेंगे, दूसरा रहेगा, फिर ऐसे आगे करके बढ़ाते चले जाएंगे, यानी दूसरा डिस्काउंट रहेगा तो ऐसे उसको भी सौ में से माइनस करके बटे में कर देंगे, ठीक है, ऐसे आगे बढ़ाते चल जाएंगे। अब देखिएगा क्वेश्चन में आपका जो सेलिंग प्राइस दिया है कितना, चौबीस सौ अड़तालीस दिया है, कितना दिया है आपका, चौबीस सौ अड़तालीस, ठीक है। अब अंकित मूल्य आपको दिया है छत्तीस सौ, उसके बाद एक छूट आपको दिया है कितना, पंद्रह परसेंट, तो सौ में से पंद्रह को माइनस करेंगे तो आपका हो जाएगा पचासी बटे में हंड्रेड। दूसरी छूट आपकी कितना है, सौ में से अगर हम यक्स को माइनस कर देंगे क्योंकि यक्स परसेंट दूसरी छूट है, और बटे में आपका हंड्रेड हो जाएगा। अब देखिएगा कितना सिंपल क्वेश्चन है, बस ध्यान दीजिएगा कैसे करना है। दो जीरो से दो जीरो कट गया, बारह से इसको काटिए काटिएगा तो बारह तीन क्या हो जाएगा बताइए, छत्तीस। बारह से इसको काटेंगे तो बारह बारह देखिएगा बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, यहाँ चार बचा, चार को आठ को सात लेंगे तो पहले जीरो बढ़ाना पड़ेगा, बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। अब तीन से इसको सॉल्व कर देंगे तो तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा, दो बचेगा तो ये हो जाएगा चौबीस, तीन आठे चौबीस, समझ गए। अब देखिएगा सत्रह पचे पचासी, सत्रह चौका अड़सठ, ठीक है। अब क्या करेंगे, पाँच से इसको सॉल्व करेंगे, पाँच दूनी दस यानी बीस आ जाएगा। अब बीस को ऊपर तिर्यक मल्टीप्लाई कराएंगे तो बीस ऊपर मल्टीप्लाई होगा किसमें, चार में, तो बीस चौक अस्सी हो जाएगा, बराबर आपका हो जाएगा हंड्रेड माइनस यक्स हो जाएगा। अब यक्स को इधर लाएंगे, माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा, और ये अस्सी माइनस प्लस में है तो उधर जाएगा माइनस में, यानी यक्स बराबर हो जाएगा हंड्रेड माइनस अस्सी। तो यक्स की वैल्यू सौ में से अस्सी को माइनस करेंगे तो आपका हो जाएगा बीस परसेंट, यानी जो यक्स की वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, बीस परसेंट। यही आपसे पूछा है। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था, बस बेसिक भी करेंगे तो आपका जल्दी क्वेश्चन हो जाएगा। तो चलिए इसी सीक्वेंस में बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के पास, जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आप लोग इसको देखिएगा विद इन फाइव सेकेंड में सॉल्व कर सकते हैं, टू सेकेंड में, और बिना पेन चलाए भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बस ध्यान दीजिएगा इसको कैसे करना रहेगा, बस अगर ये ध्यान दे दीजिए। तो चलिए फ्रेंड अब क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा तो ध्यान दीजिए हमें क्या ध्यान रखना रहेगा। अगर यहाँ पे एक दिया है काट पच्चीस, काट पैंतीस, काट पैंतालीस, काट पचपन और काट पैंसठ दिया है, इसमें अगर दो की वैल्यू अगर नब्बे के इक्वल आ रहा है तो क्वेश्चन ये सॉल्व करने में बहुत आसानी होगी। जैसे अगर यहाँ पे पच्चीस है, पच्चीस में अगर हम पैंसठ काउंट कर देंगे तो हमारा नब्बे के इक्वल हो जाएगा, एक वैल्यू मिल गया। यहाँ पे देखिएगा का काट दिया है आपका पैंतीस, पैंतीस में अगर हम पचपन काउंट कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, नब्बे के इक्वल हो जाएगा। और यहाँ पे आपको पैंतालीस काट पैंतालीस दिया तो इसकी वैल्यू आपको पता ही है। तो अब देखिए सिंपली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे काट पच्चीस काट पैंतीस, उसके बाद काट पैंतालीस, यहाँ तक आप लोग लिख लीजिएगा। आगे देखिएगा काट नब्बे माइनस पच्चीस, सॉरी नब्बे माइनस पैंतीस, पैंतीस कर देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, पचपन आ जाएगा। उसके बाद देखिएगा काट नब्बे माइनस पच्चीस, ठीक है, अगर हम नब्बे में से पच्चीस को माइनस कर देंगे तो आपका पैंसठ आ जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो अब देखिएगा काट पच्चीस काट पैंतीस, और यहाँ पे काट पैंतालीस की वैल्यू आपकी क्या है, एक होती है, तो यहाँ पे एक मल्टीप्लाई आगे बढ़िएगा तो यहाँ पे देखिएगा आपको पता है हमने एक फार्मूला बताया था, क्या बताया था, अगर काट 90 माइनस थीटा हो तो इसकी वैल्यू क्या होती है, टेन थीटा होती है। क्या होती है, टेन थीटा। अब इसको देखिए मान लेते हैं इसकी थीटा मान लेंगे तो ये हो जाएगा टेन थर्टी फाइव, ठीक है। उसके बाद काट 90 माइनस पच्चीस है तो यहाँ पे ये हो जाएगा टेन थर्टी फोर फाइव, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी फोर हो जाएगा। अब देखिएगा इसको यहाँ से हटाइएगा। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा एक और फार्मूला आपको हमने बताया था, cot theta into tan theta अगर हो तो इसकी वैल्यू एक होती है, होती है ना। अब देखिएगा इसको मान लीजिएगा अगर आप लोग थीटा मान लेंगे और इसको भी आप लोग थीटा मान लेंगे तो यहाँ पे टेन है और सॉरी यहाँ पे काट है, यहाँ पे टेन है, तो अगर ये काट और टेन इंटू होगा तो इसकी वैल्यू क्या होती है, एक होती है, तो यहाँ पे इनकी वैल्यू एक आ गई। उसके बाद मल्टीप्लाई करिएगा काट पैंतीस टेन पैंतीस, अगर इनको एक साथ लिखेंगे तो हमारा इसकी वैल्यू क्या होती है, एक, और यहाँ पे एक है तो इसमें एक का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। अब इसको और कर सॉल्व करेंगे तो देखिएगा एक का एक में मल्टीप्लाई करेंगे तो बात एक ही होगा, यानी इसका आंसर आपका एक आ जाएगा। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था, I hope ये भी क्वेश्चन आपको आ गया होगा। तो चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग जल्दी से सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने आ ही गया होगा, जल्दी से बचवा लोग सॉल्व करिए। क्या बोलते हो बॉस, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा? कोशिश करिए बॉस। क्वेश्चन नंबर फाइव, कोशिश तो आप लोग करिए, तब तक हम इसकी वैल्यू सभी लिख देते हैं, आप लोग सॉल्व करिए, तब तक हम इसको लिख दे रहे हैं।
चलिए अब हमने लिख दिया है। अब आपसे इसकी वैल्यू पूछ रहा है, यानी x पे क्यूब प्लस y पे क्यूब की वैल्यू क्या होगी यही बताइए। तो देखिएगा पहले क्वेश्चन में है x प्लस वाई बराबर फोर है, a one by x plus one by y बराबर सोलह बटे पंद्रह है, ठीक है। X cube plus y cube की वैल्यू पूछ रहा है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा, आप लोगों ने कितने लोग सॉल्व किए हैं बताइए, कितने लोग सॉल्व किए हैं, हाथ उठाइए। हाँ चलिए काफ़ी लोग सॉल्व कर दिए हैं। जितने भी लोग सॉल्व करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर दिया करिए। इसका आंसर क्या आएगा? हाँ सही है, कुछ लोगों का सही आंसर। देखिएगा अगर इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। किसको? इसको। अब देखिएगा यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो आपका एक्स वाई होगा, होगा ना, यहाँ से एक्स से एक्स कटेगा, ऊपर वाई और फिर प्लस होगा, वाई से वाई कटेगा फिर एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब देखिएगा बराबर आपका सोलह बटे में पंद्रह होगा। अब यहाँ पे y प्लस एक्स करिए या x प्लस वाई करिए, तो इसकी वैल्यू क्वेश्चन में दिया है चार, दिया है ना चार, तो यहाँ पे चार बटे में x इंटू वाई बराबर सोलह बटे में पंद्रह। इसको सॉल्व करेंगे तो चार चौका सोलह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगर हमें एक्स वाई की वैल्यू चाहिए तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसको इधर ले जाना पड़ेगा और इसको पंद्रह को ऊपर लाना पड़ेगा और इसको नीचे, यानी हो जाएगा पंद्रह बटे में चार, यक्स इंटू वाई की वैल्यू हो गई। समझ गए, क्योंकि अभी इसकी वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी इसीलिए हमने इसको निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, अगर हमें इसकी वैल्यू चाहिए तो इसकी वैल्यू क्या होती है, आप लोगों ने त्रिकोण में अलजेब्रा में पढ़ा होगा, यदि अगर a cube plus b cube हो, ठीक है, तो इसका क्या होता है, एक कोष्टक में x प्लस वाई और दूसरे कोष्टक में होता है x square plus y square minus x into y होता है, होता है ना। अब देखिएगा इसको अभी सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि हमें अभी x square plus y square की वैल्यू चाहिए। तो अब यहाँ पे x प्लस वाई का होल स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए होल स्क्वायर करते हैं तो एक्स स्क्वायर और यहाँ पे plus y square minus two x y, यही होगा, यही होगा ना। अब क्या करेंगे हम, इसकी वैल्यू चाहिए तो इसको इधर, इसको यहीं पे रखेंगे, इसको इधर ले आएंगे, तो ये हो जाएगा आपका, ये प्लस है तो ये हो जाएगा यक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर और माइनस, प्लस में है तो माइनस टू एक्स वाई बराबर एक्स स्क्वायर और प्लस वाई का स्क्वायर हो जाएगा ना। अब देखिएगा इसकी वैल्यू हमने क्या निकाला है, अभी निकाला है एक्स प्लस वाई की वैल्यू आपकी होती है फोर, तो यहाँ पे फोर रखिएगा, यहाँ पे देख लीजिए ये नीचे ही फोर का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा सोलह माइनस उसके बाद माइनस टू, टू उसके बाद x plus y, x into y, x into into y की वैल्यू यहाँ पे निकाले हमने पंद्रह बट्टे फोर आया है, ठीक है। अब इसको और सॉल्व करते हैं तो देखिएगा दो से काटिएगा, दो दुनिया चार हो जाएगा। अब यहाँ पे एक लेके एलसीएम निकालेंगे तो आपका दो होगा। उसके बाद देखिएगा सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस में से अगर आप लोग पंद्रह को माइनस कर देंगे तो आपका हो जाएगा कितना, सत्रह। कितना हो जाएगा, सत्रह, यानी इसकी वैल्यू आपकी आ गई सत्रह बटे दो। अब इसकी वैल्यू आप रख दीजिएगा, x प्लस वाई की वैल्यू आप लोगों ने निकाला है, यहाँ पे लिखा है पहले से ही क्वेश्चन में चार होता है। उसके बाद देखिए इसमें मल्टीप्लाई करिएगा क्या, x square plus y square, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस वाई की स्क्वायर की वैल्यू सत्रह बटे में दो, फिर माइनस करिएगा x into y, x into y यहाँ पे है पंद्रह बटे में चार। अब इसको और सॉल्व करिएगा तो ये हो जाएगा फोर, उसके बाद मल्टीप्लाई अंदर हो जाएगा आपका एलसीएम फोर हो जाएगा, ठीक है। तो दो से दो का, दो से चार को काटिएगा दो होगा, दो का ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस में से अगर आप लोग पंद्रह को माइनस कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अब यहाँ से चार चार कट जाएगा तो यानी जो आपका आंसर आएगा वो आ गया उन्नीस। कितना आ जाएगा, उन्नीस। यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो पूरा देख लीजिएगा, आपको अगर समझ में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से देखिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आ जाएगा समझ में, क्योंकि ये आपका अलजेब्रा का क्वेश्चन है। इसको कितनों भी बेसिक करेंगे तो और कितनों भी शॉर्ट करेंगे तो आपका ऐसे ही होगा। अब इसको अगर और अगर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो और भी अच्छे से जल्दी क्वेश्चन ये हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लेक्चर में बस इतना ही। कल के लेक्चर में हम रीजनिंग का मॉक टेस्ट लेके आने वाले हैं जो कि बहुत ही बेहतरीन होगा, उसको भी देखना मत भूलिएगा। ये लेक्चर कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कल हर ज़रूर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू.